हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं एकलव्य स्नातक और इस वाली वीडियो में हम देखने वाले हैं BPSC 134, जिसका यूनिट नंबर सेकंड है हमारा, और इसमें हम बात करने वाले हैं मूलभूत संकल्पनाएँ जैसे कि राष्ट्र शक्ति, राष्ट्रीय हित, राष्ट्रीय संतुलन और सामूहिक सुरक्षा के तत्व। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं यूनिट नंबर सेकंड के ऊपर और इस वाली वीडियो में आपका यूनिट नंबर जो सेकंड है वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। परिचय की बात कर लेते हैं कि आखिरकार इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस यूनिट में क्या आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो इम्पोर्टेंट दोस्तों अगर मैं आपको बता दूं तो आपकी यूनिट का जो नाम है, जैसे राष्ट्रीय शक्ति हो गई, इसके बारे में हम गहराई से पढ़ेंगे, राष्ट्रीय हित पढ़ेंगे, शक्ति का संतुलन पढ़ेंगे, सामूहिक सुरक्षा क्या होता है उसके बारे में जो है गहराई से अध्ययन करेंगे। ठीक है, यही सभी जो है आपके इम्पोर्टेंट है। साथ ही यहाँ पर इंट्रोडक्शन में आपको बता दूं कि देखिए होता क्या है, जो भी राज्य होते हैं, ठीक है, जो भी राज्य हैं, सभी राज्यों के पास क्या होती है, ताकत होती है। वह कम से कम अपने पास इतनी ताकत रखते हैं कि जिससे वह अपने राष्ट्र की भलाई कर सके। होता है दोस्तों, एक राष्ट्र है कोई भी, तो वो अपने पास अपनी जो कमर है उसको मजबूत करेगा, अपने पास वो ताकत रखेगा जिससे क्या हो सके, वो अपने राष्ट्र की भलाई करे, साथ ही वो अपने राष्ट्र का विकास भी कर सके। उतना वो बैकअप बना के सभी राष्ट्र चलते हैं कि हमारे पास कम से कम इतनी शक्ति तो हो कि हम अपना भलाई भी कर सके और अपनी राष्ट्र का विकास भी कर सके। सभी राज्य ऐसा करते हैं। साथ ही होता क्या है, सभी राज्य अपनी भलाई को जब ज़्यादा बढ़ावा देने लग जाते हैं, ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तब अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर क्या होती है, शांति में समस्या पैदा हो जाती है। यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। मान के चलिए कोई राज्य है, मान के चलिए यहाँ पर हम किसी देश की बात करते हैं, तो मान के चलिए कोई देश है जैसे कि चीन, ठीक है, वो क्या करता है, उसकी उसकी भलाई क्या होगी, ठीक है, अब हमारी भलाई, इसकी जो भलाई है वो हमारी भलाई हो ना हो, हम केवल इसकी भलाई के ऊपर बात करते हैं। तो इसकी भलाई क्या होगी, ये अपने क्षेत्र का विकास करेगा तो इसका विकास होगा और वो इसकी भलाई भी होगी, ठीक है। लेकिन जब कोई बंदा, जब कोई राज्य अपनी भलाई को ज़्यादा बढ़ावा देता है तो अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर क्या होती है, शांति में समस्या आती है। इसका मतलब क्या है कि जब वो अपने क्षेत्र का ज़्यादा विस्तार करेगा और दूसरे के क्षेत्र में भी घुसने की कोशिश करेगा, ठीक है, यानी अपनी भलाई को ज़्यादा बढ़ा रहा है वो, तो उससे क्या होगा, दूसरों को प्रॉब्लम होगी। यही बात है। इस यूनिट में हम अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के जो प्रमुख घटकों की बात है वो करने वाले हैं, जैसे राष्ट्रीय शक्ति, राष्ट्रीय हित, शक्ति का संतुलन और सामूहिक सुरक्षा के बारे में, ठीक है, यही आपके सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है।
यहाँ पर देखिए, हम बात करते हैं यहाँ पर राष्ट्रीय शक्ति का विचार, ठीक है। इसमें हम समझेंगे कि राष्ट्रीय शक्ति क्या है, किसको राष्ट्रीय शक्ति समझा जाता है, ये सारी चीज़ें। देखिए, राष्ट्रीय शक्ति जो होती है ना दोस्तों, वो क्षमता को माना जाता है, ठीक है, उसको क्षमता को माना जाता है कि यानी कि जिसके बल पर दूसरे राष्ट्रों से अपने इच्छा के अनुसार कार्य करवा सके। इसको समझिए क्या बात बोली है यहाँ पर। देखिए, राष्ट्रीय शक्ति का मतलब होता है क्षमता, यानी आप किसी राष्ट्र की शक्ति को कैसे माप पाएंगे वो उसकी क्षमता के ऊपर डिपेंड करता है कि उसके अंदर कितनी पावर है, उसकी कितनी क्षमता है। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए हम यहाँ पर बात करते एक देश है, ठीक है, एक देश है और वो बहुत पावरफुल है, उसका बहुत क्षमता है, वो चाहे तो आस पड़ोस के भी पांच देशों को ख़त्म कर सकता है, उसके पास इतने परमाणु हथियार है या इतनी ताकत है। तो इसका मतलब उसकी क्षमता क्या हो गई, उसकी जो क्षमता हो गई, ताकत हो गई उसकी, वो उसकी शक्ति हो गई, ठीक है, जिस पर क्या हो सकता है, जिसका इस्तेमाल करके, जिसके बल पर वो दूसरे राष्ट्रों से अपने इच्छा अनुसार काम करवा सकता है। इसका क्या मतलब हुआ, देखिए, कभी-कभी क्या होता है, कोई जो राष्ट्र होता है वो बहुत ताकतवर होता है, ठीक है, तो वो क्या है, वो किसी बंदे की मदद करता है आर्थिक रूप से या किसी भी रूप से, तो उसके बाद क्या होता है, वो जो राष्ट्र होता है वो क्या होता है, वो पहले वाले की जिसने उसकी मदद की है, उसका एक तरह से समझ लो इनडायरेक्ट बात मानने लग जाता है, उसका गुलाम हो जाता है वो, ठीक है। डायरेक्ट तो गुलाम नहीं होगा, सारे राष्ट्र आज़ाद हैं, सभी आज़ाद हैं, लेकिन वो इनडायरेक्ट रूप से क्या होगा, उसका गुलाम हो जाएगा और जो ये कार्य कहेगा उसी दूसरे वाले बंदे को करना पड़ेगा जिसने उसकी आर्थिक मदद की है किसी भी रूप से। तो ऐसा होता है, ठीक है। अब हम यहाँ पर अगर हम बात करें मॉर्गेंदू के अनुसार, तो इनके अनुसार क्या है, राष्ट्रीय शक्ति राष्ट्र की वह शक्ति होती है जिसके आधार पर कोई भी राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के कार्य में, व्यवहार में और नीतियों पर प्रभाव डाल सकता है और नियंत्रण करने की इच्छा भी रखता है। अब देखो, मैं आपको एग्जाम्पल लेके बताता हूँ, छोटा सा समझिए। जैसे मान के चलिए ये क्या है, ये चाइना है जो कि पावरफुल है, बड़ा भी है, ठीक है, जनसंख्या ज़्यादा है और आ, सही है, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करते हैं पाकिस्तान की, ठीक है, जहाँ पर क्या है, सारी जो चीज़ें हैं वो व्यवस्थित नहीं है, यहाँ पर सारी चीज़ें व्यवस्थित है और चाइना के पास बहुत पैसा भी है। अब ये क्या करता है, पाकिस्तान को चाइना, ठीक है, यहाँ पर आर्थिक मदद करता है। तो अब क्या हो गया, पाकिस्तान चाइना का कर्जदार हो गया, ठीक है। अब एक तरह से आप ये देखो, चाइना जो है पाकिस्तान को कंट्रोल करेगा, ठीक है, जो वो कहेगा चाइना करने के लिए पाकिस्तान को, वो पाकिस्तान को करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर इनडायरेक्ट रूप से चाइना यहाँ पर क्या है, अपनी सरकार चलाएगा। जैसे का, कोई कार्य करना हो पाकिस्तान को तो उसको प्रभावित कर देगा चाइना। आ, कोई नीति अगर वो लाना चाहता है तो इसके अनुसार लाएगा वो, ठीक है। यानी बहुत ज़्यादा तो नियंत्रण नहीं होता है, लेकिन कुछ हद तक वहाँ पर नियंत्रण हो जाता है। और वहाँ पर नियंत्रण करने की जो है इच्छा रखता है वो बंदा जिसको अपनी शक्ति बढ़ानी होती है, ठीक है दोस्तों। अब डायरेक्ट रूप से नहीं कर सकता, लेकिन पीछे से वो ज़रूर करने की कोशिश जो है वो करता है। यहाँ पर हम समझते हैं राष्ट्र शक्ति के तत्व। अब इसमें हम राष्ट्र शक्ति के तत्व के बारे में समझने वाले हैं, उसे समझिए। देखिए, अलग-अलग विद्वानों ने राष्ट्रीय शक्ति के तत्व को अलग-अलग तरीकों से वर्गीकृत किया है, यानी कि अलग-अलग भागों में उसको बांटा है। राष्ट्रीय शक्ति क्षमता को माना जाता है, ये बात मैंने आपको बताई अभी कि राष्ट्रीय शक्ति का मतलब क्या है। राष्ट्रीय शक्ति का मतलब है क्षमता, यानी कि उस बंदे के अंदर कितनी क्षमता है, कितनी उसकी पहुंच है, यही राष्ट्र शक्ति होती है ना। जैसे अमेरिका की बहुत पहुंच है, अमेरिका के अंदर बहुत क्षमता है, ठीक है, वो चाहे तो किसी भी आ, देश को क्या कर सकता है, भारी नुकसान पहुंचा सकता है। तो उसी प्रकार से राष्ट्र शक्ति का मतलब होता है क्षमता, जिसके बल पर वह दूसरे राष्ट्रों से अपने इच्छा के अनुसार कार्य करवा सकता है। अब देखिए, देखने के लिए तो जो अमेरिका है वो क्या है, वो अपना एक अलग देश है, ठीक है, और लेकिन क्या है उसकी बहुत सारे देशों से चलती है, यानी उसने बहुत सारे देशों से क्या कर रखी है, संधि बना रखी है, और बहुत सारे जो देश है वो अमेरिका की बात सुनते हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना आप। तो यहाँ पर होता है, तो यहाँ पर ये समझा जाता है कि कौन से कितने राष्ट्र जो है वो अमेरिका के साइड है, कितने जो राष्ट्र है वो रशिया के साइड है। इससे ये चीज़ पता चलती है कि वो जो राष्ट्र है, वो जो एक देश है, ठीक है, वो कितना ज़्यादा पावरफुल है। इसके ऊपर ये सारी जो बातें हैं ये समझ में आती है। यहाँ पर देखिए, मॉर्गेंदू के अनुसार अगर हम बात करें तो इसको दो भागों में बांटा गया है, स्थायी और परिवर्तनशील। स्थायी में क्या आता है दोस्तों? स्थायी में आता है प्राकृतिक संसाधन। प्राकृतिक संसाधन क्या है? स्थायी है। प्राकृतिक संसाधन कभी नहीं बदलता, आप समझ रहे हो ना। जैसे मान के चलिए किसी देश आ, आ, की जो प्राकृतिक संसाधन है वो वैसा ही रहेगा, ठीक है, ज़्यादा उसमें जो है चेंजेस नहीं होते। और यहाँ पर देखिए आबादी और सरकार, ये दोनों ऐसी चीज़ें हैं जो हमेशा चेंज होती रहती है। आबादी कभी ज़्यादा भी हो सकती है, ठीक है, ज़्यादातर तो ज़्यादा ही होती है, अगर किसी प्रकार की रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाए तो आबादी कम भी हो जाती है। सरकार भी क्या है, परमानेंट नहीं है, स्थायी नहीं है, सरकार हमेशा चेंज होती रहती है, कहीं पर भी कम से कम दो पार्टियां जो है वो तो होती है, ठीक है, तो ऐसी बात है।
अब हम यहाँ पर बात करने वाले हैं प्राकृतिक संसाधन के बारे में, ठीक है। या, यानी कि हम इसके तत्व के ऊपर हम बात करेंगे कि और भी क्या तत्व है जिसके अनुसार कोई जो राष्ट्र होता है वो शक्तिशाली होता है। तो पहला है प्राकृतिक संसाधन। दोस्तों प्राकृतिक संसाधन भी जिस बंदे के पास हुआ, यानी कि जिस देश के पास हुआ, वो जो देश है वो शक्तिशाली माना जाता है, ठीक है। ज़्यादा प्राकृतिक संसाधन का भंडार होगा तो वो जो देश होगा वो ज़्यादा शक्तिशाली होगा, और कम प्राकृतिक संसाधन का भंडार होगा तो वो जो देश होगा वो कम शक्तिशाली होगा। तो यहाँ पर देखिए, किसी देश की शक्ति निर्धारण यानी शक्ति निर्धारण करने में उस देश के प्राकृतिक संसाधन के बारे में भी पता चलता है। प्राकृतिक संसाधन का भंडार जितना ज़्यादा हुआ वो देश उतना शक्तिशाली, जितना कम उतना कमजोर, ये माना जाता है राष्ट्र शक्ति के रूप में जब हम उसको निर्धारण करते हैं, यानी कि इसके पास इतनी शक्ति है, इसके पास इतनी है, तो उस समय प्राकृतिक संसाधन भी है वो देखा जाता है। जैसे पेट्रोलियम हो गया, यूरेनियम हो गया, ये सब दुर्लभ प्राकृतिक संसाधन है ना, ये सब सबके पास नहीं होते, तो जिसके पास ज़्यादा है वो शक्तिशाली माना जाता है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है कृषि क्षमता। कृषि क्षमता भी क्या है, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है ये समझने के लिए कि कौन सा देश कितना ज़्यादा पावरफुल है। शक्ति का एक अन्य महत्वपूर्ण तत्व भी है जिसको हम कहते हैं कृषि क्षमता, ठीक है। यानी किस देश के पास खगानों के कितने ज़्यादा भंडार है। जिस देश के पास ज़्यादा खगान के मामले में आत्मनिर्भर होगा ये, मान के चलिए जैसे भारत, भारत क्या है, खाने पीने की जो वस्तुएं हैं उसके मामले में आत्मनिर्भर है। भारत को जो चीज़ें हैं वो बाहर से मंगवानी नहीं पड़ती ज़्यादा, ठीक है, अपने पैरों पर खड़ा है भारत। तो भारत क्या है, इस मामले में पावरफुल है और वह देश भी अत्यधिक शक्तिशाली माना जाता है जिसके पास कृषि क्षमता अच्छी होती है। हमारे पास जो कृषि क्षमता है वो अच्छी है, और अगर बहुत ज़्यादा बुरी सिचुएशन भी हुई फिर भी हमें जो खाने पीने की जो वस्तुएं हैं उनकी कमी जो है वो ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है दोस्तों, समझ रहे हो आप। तो ये होता है। अब पुराने समय में भी माना जाता था और अभी भी माना जाता है, और सबसे इम्पोर्टेंट है वो, वो है सैन्य क्षमता। सैन्य क्षमता का मतलब है कि कितनी ताकत है सैनिकों में और कितनी ज़्यादा सैनिक हैं इनके पास, सैनिकों के पास कितनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी है। जैसे आप समझो, हम बात करते हैं पुराने समय की, ठीक है। पुराने समय में क्या होता था, जैसे कोई राज्य ए है, ठीक है, और कोई राज्य क्या है बी है। अब क्या है, राज्य ए और बी में युद्ध होने वाला है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो शक्ति पता चलेगी वो किससे पता चलती थी, वो पता थी, वो पता चलती थी सैन्य क्षमता से, यानी किसके पास कितनी सैनिकों की क्षमता की बल है, ठीक है। जैसे मान के चलिए यहाँ पर जो ए वाला बंदा है उसके पास पचास हज़ार सैनिक के बल है, यानी उसके पास पचास हज़ार सैनिक है, और बी वाले के पास एक लाख सैनिक बल है या सत्तर हज़ार पचहत्तर हज़ार सैनिक का बल है, तो बी वाला ज़्यादा पावरफुल हुआ, ठीक है। उसी तरीके से अभी भी ऐसा ही माना जाता है। शक्ति का एक अत्यंत महत्वपूर्ण जो रूप है वो सैन्य क्षमता है, अभी भी और पहले भी थी। शक्ति का वास्तविक आधार किसी देश की सेना होती है, यानी अगर हम मेन पॉइंट की बात करें ना, वास्तविक आधार की बात करें, अगर हम नींव की बात करें, तो वो उस देश की क्षमता, सैन्य क्षमता होती है। उसी से पता चलता है देश कितना ज़्यादा पावरफुल है, कितना ताकतवर है। जैसे मैं यहाँ पर अमेरिका का बताता हूँ, अमेरिका की जो सैनिक क्षमता है, जो सैन्य क्षमता है, वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है। आपने ये भी सुना होगा कि जितने जो अमेरिका है वो अपने सैनिक सैनिकों पर, यानी कि सैन्य क्षमता पर किसी और देश के मुकाबले सबसे ज़्यादा खर्च करता है। यानी उसका जो बजट है ना, जैसे हर एक चीज़ के लिए बजटिंग की जाती है कि आ, सरकारी हॉस्पिटल के लिए, सरकारी स्कूल के लिए ये बजट पास किया गया है, सैनिकों की क्षमता के लिए, सैनिक सैन्य क्षमता के लिए ये वाला जो बजट पास किया गया है। तो सबसे ज़्यादा जो बजट है, मतलब सबसे ज़्यादा जो पैसे खर्च करती है सैनिकों के ऊपर, वो अमेरिका करता है। तो इस बात का अंदाज़ा इसी चीज़ से लगता है कि सैन्य क्षमता कितनी मजबूत है, यानी किसकी सैन्य क्षमता कितनी मजबूत है, इस बात का आकलन उस देश की सैन्य गतिविधियों पर किए गए खर्च से पता चलता है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अमेरिका सबसे ज़्यादा खर्च करता है अपने सैनिकों पर, तो उस बजट से भी ये बात पता होती है कि किसका जो सैन्य क्षमता है वो कितनी ज़्यादा मजबूत है और किसके पास कितनी टेक्नोलॉजी है। यहाँ पर ये बात नहीं हो रही कि किसके सैनिक ज़्यादा पावरफुल है, यहाँ पर बात हो रही है कि सैन्य क्षमता किसकी ज़्यादा पावरफुल है, ठीक है। यानी कितनी वहाँ पर बजट होती है, कितनी उनको सुविधाएं प्राप्त है, कितनी टेक्नोलॉजी है, कितने उनको जो चीज़ें हैं वो प्रोवाइड कराई जा रही है, ठीक है। ये वाली बात है, सैन्य क्षमता का मतलब ये होता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम बात करते हैं राष्ट्रीय शक्ति की सीमाएं, यानी कि यहाँ पर क्या है दोस्तों, अब क्या होगा, राष्ट्र की जो शक्तियाँ हैं उनके ऊपर यहाँ पर सीमाएं लगाई जाएंगी। सीमाएं का मतलब क्या है, वहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएंगी, वहाँ पर रोक लगाई जाएंगी। अब ऐसा होता क्यों है? ऐसा इसलिए होता है कि कोई देश इतना ज़्यादा शक्तिशाली ना बन जाए कि वो सभी देशों पर भारी पड़ने लग जाए और वो सभी देशों को अपना गुलाम बनाना शुरू कर ले या उसका वर्चस्व स्थापित हो जाए। समझ रहे हो ना आप, जैसे अमेरिका का एक पावरफुल देश है, एक विकसित देश है, उसके पास बहुत पैसे हैं। अमेरिका में जितनी भी कंपनियां हैं वो इतनी ज़्यादा बड़ी कंपनियां हैं कि वो सभी देशों पर राज करती है, ठीक है। उनकी जो टेक कंपनियां हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट हो गया, इस टाइप की जो कंपनियां हैं उसकी बहुत पावरफुल है। एप्पल जैसी कंपनी हो गई उनकी, ठीक है, ये सब बहुत पावरफुल है। तो उसके पास इतना ज़्यादा पैसा है कि वो चाहे तो वर्चस्व स्थापित कर सकती है, इसलिए यहाँ पर राष्ट्रीय शक्तियों पर सीमाएं लगाई जाती है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देखिए, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में किसी भी राष्ट्र को इतना शक्तिशाली नहीं बनने दिया जाता कि वह पूरे विश्व पर अपना अधिकार कर ले, पूरे विश्व पर कब्जा कर ले। इसलिए राष्ट्रों की शक्ति पर कुछ सीमाएं जो हैं वो लगा दी जाती हैं। ठीक है दोस्तों, अब ये सीमाएं किस प्रकार की होती है उसे समझ लीजिए पहले। यहाँ पर ये जो सीमाएं होती है यहाँ पर पांच तरीके की होती है। शक्ति संतुलन, यानी जो शक्ति है उसकी, उसको संतुलन में लाना। सामूहिक सुरक्षा, ठीक है, ये हो गई अपनी क्या है, ये सामूहिक सुरक्षा करना, ठीक है, यानी कि ग्रुप बनाकर उससे सुरक्षा करना। अब सामूहिक सुरक्षा क्या होता है, जैसे मान के चलिए कि कोई एक देश है ए करके, और वो किसी कमज़ोर देश को क्या कर रहा है, आ, हराना चाह रहा है, उस पर कब्जा करना चाह रहा है, तो बाकी सभी जो देश है वो एक समूह बना लेंगे और उस बंदे की सुरक्षा करेंगे। तो ये दोनों, ये जो अभी मैंने आपको दो बताए, पहले जो ये दो तरीके हैं, ये क्या है, ये सुरक्षा शक्ति को प्रबंध करने के तरीके हो गई है, ठीक है, यानी सुरक्षा करने के तरीके हो गए। और बाकी ये अंतर्राष्ट्रीय कानून हो गया, अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता, अंतर्राष्ट्रीय जनमत, ये सब क्या हो गया, ये शक्ति पर प्रबंध लगाने के तरीके हैं ये तीनों के तीनों, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। हाँ, तो इसमें यही बात यहाँ पर कही गई है कि जो पहले दो हमने समझे थे, कौन कौन से थे पहले दो अपने, एक शक्ति संतुलन, एक सामूहिक सुरक्षा। वो साम आ, कौन सा था, शक्ति संतुलन और साम, सामाजिक सुरक्षा, ठीक है। तो सामाजिक सुरक्षा भी आ जाता है इसमें। इसको शक्ति प्रबंधन करने के तरीके कहा जाता है। और बाकी के जो तीन हैं उसको प्रबंध लगाने के तरीके समझाता है, क्योंकि वो रूल्स एंड रेगुलेशन है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर बढ़ते हैं अब हम अगले टॉपिक के ऊपर। अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं राष्ट्रीय हित की समझ, कि जो राष्ट्रीय हित होता है वो क्या होता है। हित का मतलब क्या होता है दोस्तों, हित का मतलब होता है भलाई, है ना, कि उस राष्ट्र के भलाई के ऊपर आप क्या समझते हो। तो दोस्तों हम ये समझते हैं कि जो राष्ट्र का हित है ना, वही राष्ट्र की शक्ति भी है, ठीक है। इसे आप समझिए कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि किसी भी देश की हित किसे माना जाएगा, उसकी शक्ति को। जैसे मान के चलो किसी देश के पास क्या है, यहाँ पर वो देश बहुत पावरफुल है, उसके पास बहुत ज़्यादा शक्ति है, तो यही तो उस राष्ट्र का हित हुआ, है ना, क्योंकि शक्ति ज़्यादा है तो वो उसकी भलाई का है, आ, मतलब वो उसकी भलाई है उसके लिए। अब मान के चलिए कोई एक बंदा है वो पावरफुल है, तो ये उसका हित हुआ, ये उसकी भलाई हुआ। और दूसरे जो बंदे हैं मान के चलो वो कमज़ोर है, तो क्या हुआ, ये उसकी शक्ति कमज़ोर है तो वो उसके लिए हित नहीं हुआ, ठीक है। जो जितना ज़्यादा शक्तिशाली उसके पास उतनी ज़्यादा जो है वो हित है, वही उसकी उतनी ज़्यादा भलाई है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर समझिए।
शक्ति और हित ये क्या है, पर्यायवाची शब्द है। इसके अनुसार, वैसे पर्यायवाची नहीं है ये, जो यहाँ पर उसके हैं, मतलब जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर इससे रिलेटेड शक्ति और हित को क्या समझा जाता है, पर्यायवाची शब्द समझा जाता है, जिस चीज़ के अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं उस चीज़ के अकॉर्डिंग, ठीक है। क्योंकि राष्ट्रीय शक्ति किसे कहते हैं, क्षमता को, क्षमता को राष्ट्रीय शक्ति माना जाता है। तो जिसके बल पर क्या कर सकता है वो दूसरे राष्ट्र को अपने अकॉर्डिंग, अपने इच्छा अनुसार कार्य करवा सकता है इनडायरेक्टली, ठीक है। डायरेक्टली नहीं होता कि कोई राष्ट्र क्या बोले कि जा भाई तू डायरेक्ट उस वाले क्षेत्र पर हमला कर दे या उस राज्य पर हमला कर दे या उससे लड़ जाए, ठीक है, ऐसा नहीं होता। लेकिन एक तरीके से अपने बल का इस्तेमाल करता है और वो जो राष्ट्र है जिस पर वो कब्जा करना चाहता है उस पर एक तरीके से उसका थोड़ा बहुत जो अधिकार है वो हो जाता है, ठीक है। तो ये ये जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई ये यहाँ से यहाँ तक की थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ समझिए, मॉर्गेंदु इनके अनुसार राष्ट्रीय हित कोई निश्चित अर्थ मानकर नहीं चलते। अब जो मैंने आपको ये बात बताई ये क्या है, ये कोई निश्चित नहीं है, ये बोलते हैं कि ये कोई निश्चित नहीं है, इसको निश्चित मानकर नहीं चलते, राष्ट्रीय हित राष्ट्रीय शक्ति के समान मानते हैं, ठीक है। अब ये ऐसा ठीक है, और यहाँ पर क्या है, नहीं चलते हैं। और शक्ति का अर्थ क्या है, एक राष्ट्र का दूसरे राष्ट्र पर नियंत्रण बनाए रखना। तो शक्ति का अर्थ यही समझा जाता है कि एक राष्ट्र अगर दूसरे राष्ट्र पर नियंत्रण कर ले तो वो क्या हो गया, वो उसकी शक्ति हो गई, ठीक है दोस्तों। अब हम समझते हैं यहाँ पर राष्ट्रीय हित को सुरक्षित करने के तरीके, यानी जो राष्ट्र का जो हित है, ठीक है, तो उसको सुरक्षित करने के तरीके क्या है, यानी कोई राष्ट्र क्या है उसके हित को सुरक्षित करने के तरीके, यानी उसके पास आर्थिक साधन होने चाहिए, बढ़िया होने चाहिए, ठीक है, वो संगठन बना ले किसी बंदों के साथ या संधियां कर ले, तो वो राष्ट्रीय हित उसके लिए सुरक्षित हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपको और अच्छे से समझ में आएगा। देखिए आर्थिक साधन क्या है, आर्थिक साधन का क्या मतलब हुआ, यहाँ पर किसी भी बंदे के पास यानी किसी भी राष्ट्र के पास अगर ज़्यादा संसाधन है, किसी भी चीज़ के ज़्यादा संसाधन है, पैसों के ज़्यादा, पैसे ज़्यादा हैं उसके पास, तो अपने बल से क्या कर सकता है, वो अपने राष्ट्रीय हितों में वृद्धि कर सकता है, ठीक है, इसमें वो वृद्धि कर लेगा। अब वो कैसे करेगा वो समझिए। देखिए जिसके पास ज़्यादा पैसे हैं, जो ज़्यादा पावरफुल है उसके पास ज़्यादा पैसे हैं, आर्थिक स्थिति उसकी मजबूत है, तो इससे क्या करेगा वो दूसरे आ, जो दूसरी जो देश है वहाँ पर जाके वो अपने सैनिक अड्डे बनाएगा, ठीक है। सैनिक अड्डे बनाने के बाद क्या होगा, एक तरीके से उसने अपना वहाँ पर जो है जड़ स्थापित कर ली, ठीक है। इस और कुछ क्या होगा, आ, सस्ता कच्चा माल भी प्राप्त कर लेगा वो वहाँ से, ठीक है। जैसे मान के चलिए उसको किसी चीज़ को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा कच्चे माल की आवश्यकता है, तो अगर उसके पास पैसों से रिलेटेड चीज़ें मजबूत है तो वो क्या कर लेगा, वहाँ से कच्चा सस्ता माल भी प्राप्त कर लेगा। कमज़ोर राष्ट्र की नीतियों को प्रभावित कर सकता है वो। जैसे मैंने आपको चाइना और पाकिस्तान का एग्जाम्पल दिया, अगर चाइना पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा पैसा दे देता है उधार में और पाकिस्तान चुका नहीं पाता, तो क्या करेगा, उसकी नीतियों को चाइना प्रभावित कर सकता है, ठीक है। व्यापार की शर्तों को तय कर सकता है। मान के चलो कि अगर मान के चलो आप चाइना में और पाकिस्तान में कोई व्यापार की चीज़ें हुई, ठीक है, व्यापार से रिलेटेड कोई जो चीज़, कोई शर्त नियम नियम जो है वो लागू हो रहे हैं, ठीक है, तो क्या आपको लगता है कि जितना प्रॉफिट पाकिस्तान को किसी और बंदे से व्यापार करके होगा उतना चाइना के साथ व्यापार करके होगा? नहीं होगा। चाइना क्या करेगा, उस व्यापार की शर्तों को मॉडिफाई करेगा, उसको अपने अनुसार जो है ऐसे करेगा कि चाइना का फ़ायदा हो, ठीक है। तो इस और पाकिस्तान ने अगर उससे कर्ज ले रखा है तो उसको क्या करना पड़ेगा, वहाँ पर उसकी बात सुननी पड़ेगी, ठीक है दोस्तों। तो ऐसा जो है वो सीन होता है अगर कोई राष्ट्र शक्तिशाली होता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम बात करते हैं अब गठबंधन और संधियां की, ठीक है। यानी कि अगर यहाँ पर उसको क्या करना है, आर्थिक संसाधन के अलावा अगर किसी चीज़ से उसको ताकतवर बनना है किसी राष्ट्र को, ठीक है, और अपने राष्ट्रीय हित को सुरक्षित करना है, तो वो क्या करेगा, वो संधि करेगा, गठबंधन बनाएगा और बंदों के साथ। जैसे मान के चलिए ये एक पावरफुल देश है, ठीक है, इसको मान के चलते ये एक पावरफुल देश है और इसका नाम है ए। अब इसको क्या करना है, और पावरफुल होना है, ठीक है। तो ये जो छोटे छोटे देश है इनको क्या करेगा, इनके साथ गठबंधन बना लेगा, ठीक है, इनके साथ संधियां कर लेगा, इनके साथ कुछ नियम रेगुलेशंस लागू कर लेगा। अब ये भी इनडायरेक्ट क्या हो गए, इसके पार्ट हो गए, तो इसकी जो शक्ति है ये क्या हो गई, ये बढ़ गई, ठीक है। अब क्या होगा, अब अगर इस छोटे, अगर ये छोटा सा देश इस बड़े से देश का पार्ट बन गया, दोस्त बन गया है, गठबंधन कर ली, तो अब इसके ऊपर कोई हमला नहीं करेगा। नहीं तो अगर जिसने इसके ऊपर हमला किया उसको इस बड़े वाले देश से जिसके पास ज़्यादा पावर है उससे लड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ऐसे करके जो अपनी शक्तियाँ हैं इनको बढ़ाते हैं। अपने राष्ट्रीय हितों को सुरक्षित करने के लिए क्या होता है, दो या दो से अधिक देशों के साथ संधि कर ली जाती है। और जो संधि की जाती है तो ऐसा नहीं है कि किसी दूसरे विचारधारा वाले देश से संधि कर ली, नहीं, ऐसा नहीं होता। संबंधित जो देश होता है उसका जो उद्देश्य होता है वो सामान्य होता है। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि ये कोई बड़ा राष्ट्र, कोई बड़ा देश है, पावरफुल देश है, इस यहाँ पर इसने एक छोटे से देश से क्या की, संधि कर ली, तो ये भी इसकी विचारधारा से ही चलता है, ठीक है। यानी इसकी विचार, इसके विचार और इसके विचार सेम होते हैं, तभी तो आपस में इन दोनों की बनेगी। नहीं तो अगर ये किसी ऐसे बंदे से गठबंधन कर ले या दोस्ती कर ले जिसका उद्देश्य अलग हो, तो फिर इन दोनों की नहीं बनेगी। तो ऐसे करके क्या होता है, ये बड़े होते हैं, ठीक है दोस्तों। अब हम बात कर ले यहाँ पे शक्ति संतुलन की।
कि शक्ति संतुलन जो है वो क्यों जरूरी है, ठीक है, या क्यों किया जाता है, या शक्ति संतुलन होता क्या है, ठीक है। देखिए सरल शब्दों में अगर हम बात करें तो शक्ति संतुलन का अर्थ है जब एक राज्य का समूह दूसरे राज्य के समूह के समक्ष अपनी शक्ति इतनी बढ़ा ले कि वह उसके बराबर हो जाए, ठीक है। जैसे मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आ, क्या सीन है। यहाँ पर है, मान के चलो आ, यहाँ पर एक देश है बड़ा सा, ठीक है, और यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये छोटी सी जो जगह है यहाँ पर इस देश की, यहाँ पर क्या है, इन सभी जगह एक ही विचारधारा के लोग रहते हैं, यानी बहुसंख्यक रहते हैं। और यहाँ पर क्या है, छोटी, यहाँ पर दूसरे बंदे रहते हैं जो कि अल्पसंख्यक है, संख्या में कम है और अलग विचारधारा रखते हैं। तो अब इनके बीच में क्या होगा, इनके बीच में बनेगी नहीं, जो माहौल है वो तनाव की रहेगी। तो शक्ति को संतुलन करना क्या आ, से क्या होगा कि ऐसा ना हो कभी कि ये तो इसी देश के पार्ट है, तो ऐसा ना हो कभी कि ये क्या कर ले, ये आ, जो है ये भी अपनी पावर बढ़ा ले, ठीक है, क्योंकि इसी के कदमों पे चले गए तो ये भी अपनी पावर बढ़ा ले और क्या है कि आ, आ, जो शक्ति है उसको बराबर कर ले, यानी कि समूह के समक्ष अपनी शक्ति को इतनी बढ़ा ले कि वो बराबर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर कुछ तरीके होंगे जिन तरीकों से क्या होगा, आ, यहाँ पर इसको सॉल्व किया जाएगा इस प्रॉब्लम को। वो तरीके हम यहाँ पर आगे पढ़ेंगे, पहले यहाँ पर देखिए। लेकिन इस धारणा की परिभाषा को लेकर विज्ञान में सभी लोग एक समान सहमत नहीं है। कौन सी परिभाषा? परिभाषा जो मैंने आपको यहाँ पर बताई, ठीक है, ये जो परिभाषा है इस परिभाषा को लेकर बहुत सारे जो बंदे हैं वो सहमत नहीं है, क्योंकि इसकी बहुत सारी अलग-अलग परिभाषाएं हैं। इसलिए ये जो मैंने आपको परिभाषा बताई ये सही भी है और नहीं भी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या है, सभी लोग इससे सम, वो नहीं है, सहमत नहीं है। इसके अलावा भी और बहुत सारी जो है वो परिभाषाएं हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, मध्यवर्ती राज्य, कई बार दो शक्तियां आपसी सीधे टकराव को टाल कर किसी एक राज्य के बीच रखकर अपनी संतुलन को बनाए रखती है। अब संतुलन बनाना है तो क्या करेगी, यहाँ पर दूसरा एग्जाम्पल है, मान के चलिए एक देश है, ये एक देश है, ठीक है, दोनों क्या है, सेम है, सेम सैन्य शक्ति है, सेम बजट है, सब कुछ सेम है। तो अब इन दोनों के बीच में लड़ाई होना तय है, ठीक है, क्योंकि ये कहेगा मैं बड़ा हूँ, ये कहेगा मैं बड़ा हूँ। तो यहाँ पर क्या है, एक अलग देश को बीच में रखकर, ठीक है, यानी कि एक दूसरे बंदे को थोड़ा लीडर रखकर इससे बातचीत होगी। तो इसमें क्या होगा, इन दोनों के बीच में लड़ाई नहीं होगी। अगर लड़ाई होगी तो ये जो देश है जिसको इन्होंने बीच में लीडर बनाया है, ये क्या करेगा, ये इसको सुलझा देगा। अब जो मैंने पहले अभी एग्जाम्पल दिया था उसको समझिए कि कोई एक देश है, उसका छोटा सा हिस्सा अगर मान के चलो पावरफुल हो जाता है और जो है प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तब क्या होगा? तब वहाँ पर जो निय जो तरीका अपनाया जाएगा वो होगा फूट डालो और राज करो वाला, ठीक है। तो फूट डालो और राज करो वाला में क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बड़ी ताकतों द्वारा फूट डालो और राज करो की जो नीति है उसे अपनाई जाती है। राज्यों को दो विरोधी गुटों में बांट दिया जाता है और उस क्षेत्र को शक्ति संतुलन में स्थापित कर दिया जाता है। इसे समझिए यहाँ पर होता क्या है। अब इसे क्या करेंगे, इसको अलग कर देंगे बिल्कुल, ठीक है, और अलग करके इसको क्या है, कमज़ोर कर देंगे। इस नीति में अपने प्रतिद्वंदी को कमज़ोर करके शक्ति संतुलन का प्रयास किया जाता है। मान के चलो ये कोई हिस्सा है देश का और ये अब समझ में नहीं आ रहा इसे क्या करना है, तो इसको यहाँ पर अलग देश बनाकर इसको साइड कर दिया जाता है। और अब देखो मेन जो पावर है इस देश के पास है, यहाँ पर किसी एक बंदे को, यानी कि जो भी उस धर्म या जाति का बंदा था जो लीड कर रहा था, उसको यहाँ पर बोलता है जा भाई तेरा सरकार हो गया। लेकिन अब क्या है, ये गरीब हो जाता है, ठीक है, क्योंकि इसके पास वो सारी सुविधाएं नहीं है, ज़्यादातर जो चीज़ें ये बड़े के पास आ गई, बड़े टुकड़े के पास, बहुसंख्यक के पास, तो ये वैसे भी कमज़ोर हो पाता है, कमज़ोर हो जाता है और कभी भी इस बड़े देश के सामने वो टिक नहीं पाता है, ठीक है। ये एक तरीका होता है। और जो मैंने आपको परिभाषा शुरुआत में बताई थी, जिससे मैंने आपको बताई थी कि ये जो एग्जाम्पल है सही भी है और नहीं भी है, वो जो एग्जाम्पल है वो आपका पूरा का पूरा जो है वो सही है, लेकिन उससे लोग सहमत नहीं है, ठीक है दोस्तों, उससे बहुत सारे जो लोग हैं वो सहमत नहीं है क्योंकि उसकी अलग अलग परिभाषा है, लेकिन आपको वही पढ़ना है क्योंकि आपकी जो बुक में है वही दिया हुआ है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, ये टॉपिक हो गया हमारा। अब हम बात करते हैं एक लास्ट टॉपिक के ऊपर में, जिसका नाम है सामूहिक सुरक्षा, ठीक है। सामूहिक सुरक्षा जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि समूह बनाकर सुरक्षा करना। अब ये क्या है इसे समझिए, होता क्या है, मानकर चलिए कोई एक देश है, वो क्या है, वो पावरफुल है और वो एक छोटे से देश को दबाने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ पर जो गलती है वो सबको पता चल जाती है कि बड़े देश की है, ठीक है, यानी पावरफुल देश की है जिसके पास वीटो पावर है। तो भाई डायरेक्ट तो इससे नहीं लड़ सकते, तो इनडायरेक्टली इसका सपोर्ट किया जाता है, ठीक है। और क्या हो, ऐसी नीतियाँ बना दी जाती है और ऐसा माहौल बना दिया जाता है कि इन दोनों के बीच में लड़ाई ना हो, ठीक है, क्योंकि ये बड़ा देश अगर लड़ाई करना चाहता है तो ऐसा माहौल बना दिया जाता है कि दोनों के बीच में लड़ाई ना हो, और लड़ाई हो भी तो बड़े देश का ज़्यादा नुकसान हो, ठीक है। तो ये यहाँ पर होता है, देखिए समझिए पहले इसको। यहाँ पर राष्ट्रीय राजनीति के अंदर सामूहिक सुरक्षा शक्ति प्रबंधन करने का एक आधुनिक तरीका माना जाता है, ठीक है, एक नया तरीका, एक आधुनिक तरीका। अगर हम सरल शब्दों में इसको समझें और सरल शब्दों में एक छोटा सा एक सेंटेंस इसकी परिभाषा ले, तो सामूहिक सुरक्षा दूसरे देशों द्वारा आक्रमण को एकत्रित रूप से रोकने की व्यवस्था है। जैसे मान के चलिए कोई जो देश है, दूसरा देश, वो किसी एक पर्टिकुलर देश पे हमला करना चाह रहा है और यहाँ पर सब ये समझ गए हैं कि गलती जो है वो छोटे देश की नहीं है, बड़े देश की है। तो वहाँ पर क्या है, बाकी के जो बड़े देश है वो इनडायरेक्टली मदद करेंगे उस छोटे देश की। ऐसी नीति और कानून बना लेंगे जिससे बड़े देशों को ज़्यादा नुकसान हो।
सामूहिक सुरक्षा सही तरीके से होनी चाहिए। अब ये जो सामूहिक सुरक्षा है, यानी कि ये जो तकनीक है, इसे सही तरीके से अप्लाई करना पड़ता है ताकि जो आक्रमणकारी युद्ध ना करे, यानी कि जो युद्ध करने को तैयार हो रहा है जो देश, वो युद्ध ना करे, और अगर युद्ध करे भी तो पराजय भी उसी की हो, या तो पराजय भी उसी की हो या तो उसका ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान हो। तो इससे क्या होगा, वो जो बड़ा देश है जो लड़ाई करना चाह रहा है, आक्रमणकारी है, वो थोड़ा सा घबरा जाएगा और लड़ाई नहीं होगी। ठीक है, सामूहिक सुरक्षा हेतु एकत्रित राष्ट्रों के बीच, अब जो भी सामूहिक सुरक्षा कर रहे हैं, जो भी एकत्रित राष्ट्र है जो आपस में मिलकर ये काम कर रहे हैं, उनको मुख्य बातों को लेकर समान विचार होना भी जरूरी है। ऐसा ना हो कि कोई बंदा मदद करना चाह रहा है, कोई बंदा मदद नहीं करना चाह रहा, तो ऐसा नहीं होगा। जो विचार है वो वहाँ पर क्या रखने पड़ेंगे, समान रखने पड़ेंगे, तभी जाकर जो वहाँ पर जो है वो बात वहाँ पर बन पाएगी। ठीक है दोस्तों, तो यही था आपका इस यूनिट में। टेलीग्राम में ज्वाइन नहीं हुए हो आप तो हो सकते हो। कुछ पूछना हो अगर आपको, कुछ आ, स्पेशल आपको अगर पूछना हो, किसी चीज़ की परिभाषा हो या कोई सम, समझ में नहीं आ रहा, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। ठीक है, और साथ ही आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, वीडियो पसंद आ गई हो तो लाइक ज़रूर कर दें, कमेंट करके आप बता सकते हो वीडियो आपको कैसी लगी, साथ ही शेयर कर सकते हो अपने क्लासमेट्स के साथ, सब्सक्राइब कर दो हमारे चैनल को, बगल में बेल नोटिफिकेशन आइकन होगा आप उसे प्रेस कर सकते हैं, जिससे नई वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आप तक पहुँचती रहेगी। धन्यवाद, मिलते हैं अगले यूनिट में।